आज का वीडियो कल की वीडियो से रिलेटेड है और मैं इसमें आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कल मैं क्या बताना चाह रहा था। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, थोड़ा साउंड कम कर लेते हैं। यहाँ पे देखो आप, ये बंदा जो है यहाँ पे कुछ ओपन कर रहा है या फिर कुछ क्लोज कर रहा है, that means tight कर रहा है। और उसके जस्ट नीचे देखो यहाँ पे एक लाइट सी जल रही है ना, इसे तो आप पहचान सकते हो। लाइट जल रही है, that means ये यहाँ पे कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिकल का काम हो रहा है। तो ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर ऊपर वाला जो है वो काम, मतलब वहाँ से फीडबैक नहीं जा रहा है। ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर किस लिए लगाया गया है, इससे फीडबैक जाता है। यहाँ से वन टेन वोल्ट जो है रिपोर्टिंग होती है। किसी भी चीज़ को देखोगे समझोगे बहुत ईजी है। यहाँ पे जब एक सामने में ये लोहे का ये पीस जब सामने आता है तो उसकी वजह से ये इसके अंदर एक स्विचिंग हो जाती है। स्विचिंग होने से क्या होता है, फिर वो सप्लाई आगे बढ़ जाती है। उस सप्लाई को आप आगे किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे ये फीडबैक के लिए यूज़ हो रहा है कंट्रोल रूम में। तो कंट्रोल रूम वाले को ये पता चल जाता है कि वाल्व जब ओपन होता है या फिर क्लोज होता है तो इससे इसके थ्रू ऊपर नीचे दोनों जगह सेंसर लगे हुए हैं, दोनों जगह सेंसर लगे हुए तो क्या है कि उससे ये पता चल जाता है कि हमारा ये वाल्व ओपन हुआ है या क्लोज हुआ है। तो यहाँ पे ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर है जो है ऊपर ज़रा सा डिस्टर्ब हो गया तो यहाँ पे उसे एडजस्ट किया जा रहा है। तो ये इंस्ट्रूमेंटेशन का काम है। अब ज़रा सा आगे बढ़ते हैं तो ये देखो यहाँ पे इस तरह से ये उसे एडजस्ट कर रहा है कि बिल्कुल सही जगह पे वो फिक्स हो जाता है कि जब ये ऑपरेट हो, है ना, ये ऊपर नीचे होता है। यहाँ पे सिलेंडर है, न्यूमेटिक सिलेंडर, तो न्यूमेटिक सिलेंडर भी जब वर्क करेगा तो ये नीचे जब जाएगा तो ये हिस्सा जो है इधर का ये ऊपर की ओर उठेगा, तो इसके थ्रू फिर ये वाला यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी सेंसर वो रिपोर्ट करने लगेगा, करेक्ट। तो ये सारा काम भी इलेक्ट्रिकल वाले ही करते हैं, that means हम लोग करते हैं। और ये बहुत आसान है, आप इसको ईजिली कर सकते हो। यहाँ पे भी देखो ये क्या है, सोलनाइड वाल्व, ये क्या कर रहा है यहाँ पे, ये देखो ये ऑपरेट हुआ ना, यहाँ पे इसने दबाया। अब ये कैसे काम करना है, इसके लिए भी न्यूमेटिक वाल्व कहीं पे लगे हुए हैं। तो न्यूमेटिक वाल्व को ऑपरेट कौन कर रहा है, न्यूमेटिक वाल्व को कमांड दे रहा है कंट्रोल रूम से। कंट्रोल रूम से वन टेन वोल्ट आता है, किसी solenoid को जाता है, solenoid में जाकर फिर उसके थ्रू हवा जो है कहीं जाती है और इस तरह से पावर सिलेंडर को ओपन या क्लोज किया जाता है। तो ये भी काम हमारे डिपार्टमेंट का है, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन। अब ये जब यहाँ दबा तो यहाँ पे भी कुछ फंक्शन हुआ, यहाँ पे ये दब रहा है तो कुछ ना कुछ तो हो रहा होगा ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये हवा यहाँ तक रुकी हुई होती है, अब वो हवा यहाँ से निकल के फिर आगे कहीं जाएगी। अब वो आगे कहाँ जाएगी, हो सकता है किसी प्रेशर स्विच में जाए। प्रेशर स्विच में जाएगी तो फिर उसका फिर काम होगा कुछ भी, वहाँ से भी कुछ रिपोर्टिंग होगी या फिर उसका भी कुछ काम लॉजिक में लिया हुआ होगा। ये एक मोटर है, मोटर के ऊपर ये क्या लगा हुआ है, ये है R T D. Thermocouple R T D के बारे में आपने पढ़ा है। अब यहाँ पे तार भी नज़र आ रहे हैं आपको। तो इस पर यदि कोई प्रॉब्लम आए, यदि इसको रिप्लेस करने की ज़रूरत पड़ रही है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम यदि है इसके रिगार्डिंग, तो फिर कौन करेगा? इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियंस, इनकी ही जिम्मेवारी होती है कि ये सारे प्रॉब्लम्स अटेंड करें। ठीक है, तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि ये सारे प्रॉब्लम्स आपको किसी भी इंडस्ट्री में मिलेंगे और आपको इनका भी काम आना चाहिए, पता होना चाहिए कि हाँ इंडस्ट्री में ये काम भी है। यहाँ पे देखो ये है क्या, पंखे चल रहे हैं ना। अब अगर ये बंद हो गया तो क्या होगा, अगर ट्रांसफार्मर लोड में है तो फिर हो सकता है कि ये वाइंडिंग टेम्परेचर बढ़ जाए। वाइंडिंग टेम्परेचर बढ़ जाएगी तो क्या होगा, हो सकता है मेरा ये ट्रांसफार्मर ही ट्रिप हो जाए। यहाँ पे देखो ये बंदा क्या कर रहा है, उसी आर टी डी में, जो आर टी डी मैंने आपको दिखाया था उस पर ही ये या तो कनेक्शन खोल रहा है या फिर बंद कर रहा है। जो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है इसके साथ, है ना, तो उसने इसको इंस्ट्रक्शन दिया कि इसे खोलो, लेकिन उसको खोलने के पहले आपको ये पता होना चाहिए कि यदि मैं इसका ये वायर ओपन करवाऊंगा तो ऐसा तो नहीं कि ये मोटर, ये ड्राइव जो अभी तक चल रही है वो बंद हो गई, या हो सकता है वो ट्रिप कर जाए। तो ये सारे इंटरलॉक भी आपको पता होने चाहिए, करेक्ट। यहाँ पे क्या कर रहा है ये बंदा, अब इसे ओपन कर रहा है, इसके पीछे है क्या, इसने मार्किंग किया। क्यों मार्किंग की? तो ये आपको पता होगा शायद कि अगर गलती से जब इसको वापस लगाया जाएगा ये कवर, तो बिल्कुल उसी जगह पे, उसी पोजीशन पे इसको रखने में मुझे पता चले कि हाँ इसी जगह पे ये था। कभी कभी होता है ना कि नट बोल्ट ऊपर के नीचे के चेंज हो जाते हैं, है ना, हो सकता है वो कवर ही उल्टा लगा दे, तो इससे दिक्कतें हो सकती है। तो ये एक स्मार्ट वे है कि मैं किसी चीज़ को ओपन कर रहा हूँ तो उस पर कुछ मार्किंग हो जाए। उसको ओपन करने के बाद क्या मिला यहाँ पे, ओपन करने के बाद यहाँ पे देखो इतनी सारी वायर्स, इतनी सारी वायर्स में इसमें मैं क्यों ओपन करूँगा या आप क्यों ओपन करोगे?
आप ये ओपन करोगे इसलिए ताकि आपको ये एड्रेस दिखने को मिले कि अगर कोई वायर है इतने सारे बंच में से प्रॉब्लम कहाँ पे, अगर आपको ट्रेस करना है तो आपको ये जो फेरूल लगे हुए हैं इनके थ्रू आपको ट्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पे टीवी नंबर है, टीवी के नीचे यहाँ पे कुछ कुछ लिखा हुआ ना, ये सारे एड्रेस पढ़ने आपको आने चाहिए जो या फिर लगे होते हैं उनको कैसे रीड किया जाता है और कैसे लगाना चाहिए। तो ये एक सेपरेट वीडियो में आएगा। यहाँ पे आप बस ये समझ लो कि ये सब चीज़ें आपको हर प्लांट में करने को पड़ेगा। यहाँ पे देखो ये इंस्टेंटेनियस अंडर वोल्टेज रिले है ना, तो कभी कभी आपको इन सब चीज़ों पे भी करना पड़ेगा काम। अब रिले यदि आपने ओपन किया, रिले में कुछ प्रॉब्लम यदि आप सॉर्ट आउट कर रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि रिले के अंदर का कॉन्फ़िगरेशन कैसा है, उसकी वायरिंग किस तरह से हुई है। यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, वाइब्रेशन की चेक हो रही है, वाइब्रेशन चेक हो रहा है। तो वाइब्रेशन चेक इसलिए हो रहा है क्योंकि मोटर का एक रेगुलर मेंटेनेंस होता है, उसकी वाइब्रेशन को चेक किया जाता है, उसके लिए मैकेनिकल टीम आती है। तो ये कभी कभी खुद से भी आती है और कभी कभी आपको भी इसे बुलाना कर बुलाना पड़ेगा कि मोटर में कुछ साउंड आ रहा है एबनॉर्मल, तो आप लोग आगे से चेक करो एवरीथिंग is okay और नॉट. तो ये भी एक काम है प्लांट के अंदर, वो अपने इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह लेकर आ रहे हैं मैकेनिकल इंजीनियर्स, और उन्होंने यहाँ पे लगाकर उसे चेक करा कि कहाँ कहाँ पे किस पॉइंट पे वाइब्रेशन वाइब्रेशन ज़्यादा हो रहा है। यहाँ पे देखो ये एक सेपरेट वीडियो, और यहाँ पे आप देखोगे ये फ्यूजेस जो है, फ्यूजेस के ऊपर ज़रा सा यहाँ पे आपको वाटर के ड्रॉपलेट्स दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, शाइनिंग हो रही है ना यहाँ पे छोटी छोटी। ये कितनी अजीब बात है, ये एक पैनल के अंदर भी आपको ये सारी चीज़ें मिल सकती हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जब इसे टेस्ट किया जा रहा है तो यहाँ पे सप्लाई भी ग्लो कर रही है इस जगह पे, ये अभी नहीं है, है ना। तो ये वाटर ड्रॉपलेट इसमें क्यों आए और इसकी वजह से इस फीडर में काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, शॉर्ट सर्किट हो सकता है, ग्राउंड फॉल्ट हो सकता है। तो ये कई तरह की चीज़ें अभी तो इंडस्ट्री में और बहुत सारे आपको लेसन जानने हैं और इन लेसन्स के अकॉर्डिंग अपने आप को तैयार करोगे तो आप वाकई में बहुत तेज़ी से बहुत तेज़ी से आप किसी भी इंटरव्यू को आप फेस कर सकते हो और आप सफल हो सकते हो और एक अच्छे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। और मैं यहाँ पे फिर से बोलूँगा कि इलेक्ट्रिकल ही नहीं, इंस्ट्रूमेंटेशन का काम भी आप सीखो, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप इजीली इसको सीख सकते हो। और ऑल the best. मैं तो यही कहूँगा कि मेरे सारे लेसन्स आप लोग देखो, यहाँ पे पूरे इंडस्ट्री रिलेटेड ही मैं वीडियोस डालता हूँ और फैक्ट की बात ही मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ कि आपको पता चले कि इंडस्ट्री में एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स का काम क्या क्या है, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियंस का, I T I वालों का क्या काम है, डिप्लोमा वालों का क्या काम है और डिग्री वालों का क्या काम है, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या हो सकती है, ये सारी चीज़ें आपको जाननी चाहिए। उसके अकॉर्डिंग आप लोग यदि प्रिपेयर होगे तो ये आपके करियर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा।
तो मेरे वीडियोस आप लोग ज़रूर देखो और उनको शेयर भी करो, जो भी आपके फ्रेंड लिस्ट में उनको आप ज़रूर बताएं कि इस तरह के काम के लिए प्रिपरेशन आप रखो। तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए फिर बाय एंड टेक केयर।